Hi guys, welcome back to my YouTube channel. मेरा नाम है Shubhin और आज हम बात करने वाले हैं best printer जो आप खरीद सकते हैं। तो दो प्रिंटर्स की बात करूंगा मैं। एक है M F P multi function printer जो india में best है करंट टाइम पर, और दूसरा है आपका डुप्लेक्स printer. दोनों ऑफिस और होम यूज़ के लिए बहुत अच्छे हैं अगर आप अच्छी खासी प्रिंटिंग करते हैं। और मैं लेज़र प्रिंटर्स की बात करने वाला हूँ। तो जो best printer मेरे को लगता है अभी आपके ख़रीदने के लिए वो है ब्रदर का L two three double six D W monochrome printer है, laser printer है, वाईफाई नेटवर्क के साथ आता है। और सबसे अच्छी चीज़ है कि इसके अंदर आपको डुप्लेक्स प्रिंटिंग मिलती है, मतलब बैक टू बैक प्रिंटिंग आपकी होती है। इसका एक लोअर वर्जन वाला प्रिंटर मैंने ख़रीदा है, उसकी अनबॉक्सिंग और वीडियो मैं आगे डालूंगा इस वीडियो के बाद, तो आप वो भी देख सकते हैं। वो twenty three sixty one model number है, उसमें वाईफाई नहीं है, नेटवर्क है, लेकिन मेरे को वो भी चलता है। चाहे तो आप वो भी ख़रीद सकते हैं क्योंकि वो इससे हल्का सा सस्ता पड़ता है। इस प्रिंटर की अगर बात करें तो ब्रदर का प्रिंटर है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ प्रिंटर में जो रहती है वो आपकी प्रिंटिंग क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए और प्रिंटिंग स्पीड अच्छी होनी चाहिए। अगर हम बात करें laser printer की तो कोई भी laser printer से आप प्रिंट निकालेंगे तो यूजली दो सेकंड में आपका प्रिंट निकल जाएगा, भले ही पूरे पेज पे प्रिंटिंग हो रही हो या फिर एक छोटा सा डॉट क्यों ना हो। inkjet printer की अगर बात करते हैं तो inkjet printer में आपको करीब आठ से नौ सेकंड लग जाते हैं अगर पूरा पेज प्रिंट हो रहा होता है, और अगर कम है तो लगभग मिनिमम प्रिंटिंग भी अगर करेंगे तो तीन सेकंड तो लग ही जाते हैं प्रिंटिंग में। तो laser printing की प्रिंटिंग क्वालिटी भी बहुत ही कमाल की होती है, तो हमेशा ख़रीदें, अगर ब्लैक एंड वाइट के लिए ले रहे हैं तो laser printer ही ख़रीदें। इसके साथ आगे बढ़ते हैं तो एक साल की आपको वारंटी मिलती है। ऑनलाइन अगर आप ख़रीदते हैं इसको तो काफ़ी अच्छी क्वालिटी है, थर्टी पेजेस पर मिनट ये प्रिंट करता है, ए फोर लेटर, ए फाइव वगैरह सब कर सकता है। सबसे अच्छी चीज़ मेरे को इस प्रिंटर के बारे में ये लगती है कि ये कॉम्पैक्ट प्रिंटर है और इसका जो कार्ट्रेज है जहाँ पर आप प्रिंटिंग प्रिंटर रखते हैं, जो पेपर्स हैं वो रखते हैं, जहाँ पर आप पेपर्स रखते हैं वो ओपन नहीं रहता है, वो क्लोज इनक्लोज्ड एरिया में है। इनक्लोज्ड एरिया से सबसे ज़्यादा फ़र्क ये पड़ता है कि आपके प्रिंटर के अंदर धूल नहीं जाती है। प्लस इसमें एक बहुत अच्छा बड़ा वेंट दे रखा है हीट निकालने के लिए, जो बहुत अच्छी चीज़ रहती है। इस प्रिंटर के अंदर आप स्कैनिंग नहीं कर सकते हैं। मैंने इसलिए ये रिकमेंड करा है क्योंकि स्कैनिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती, आजकल फ़ोन से स्कैन कर लेते हैं। लेकिन अगर आपको ज़्यादा स्कैनिंग करने की ज़रूरत है तो हमारा कैनन का two double four D W आता है प्रिंटर, जिसकी हम आगे बात करने वाले हैं। तो ये प्रिंटर एयरप्ले को, एयर प्रिंट को भी सपोर्ट करता है और आप अपने फ़ोन से भी इसमें प्रिंट कर सकते हैं। ब्रदर वाले प्रिंटर की बात कर रहा हूँ मैं, और इसमें बहुत ही क्वालिटी प्रिंटर है, बिल्कुल कंसिडर करिए। प्लस इसकी कार्ट्रिजेस भी बहुत सस्ती हैं, ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं है, तो आप कंसिडर कर सकते हैं। अगर आपको वाईफाई वाला प्रिंटर नहीं चाहिए, लेकिन मैं रिकमेंड करता हूँ वाईफाई नेटवर्क printer लीजिए जिससे आप कहीं से भी प्रिंट कर सकते हैं। अगर नहीं चाहिए तो इसका लोअर वर्जन एक आता है two three two one D, वो आप कंसिडर कर सकते हैं। सिर्फ नौ हज़ार रुपये का वो प्रिंटर आता है और अमेज़न पे बेस्ट सेलर printer है वो, ट्वेंटी सेवन हंड्रेड प्लस उसके अंदर रेटिंग्स हैं।
तो ये चीज़ आप बिल्कुल कंसिडर कर सकते हैं वो, लेकिन सिर्फ यूएसबी प्रिंटर है इसलिए मैं उसको कम रिकमेंड करता हूँ। तो ये बहुत अच्छा प्रिंटर है। अगर आप प्रिंटर लेते हैं तो प्रिंटर की लाइफ आपकी अप्रॉक्सीमेटली मिनिमम पाँच साल तक तो रहती है, तो उस हिसाब से आप इसको कंसिडर करें और यूज़ करें। इसी के साथ ही जो हमारा नेक्स्ट प्रिंटर है वो है कैनन का two double four D W M F two double four D W. ये आपका प्रिंट, स्कैन, कॉपी तीनों फंक्शन इसके अंदर आते हैं और बिल्कुल प्रोफेशनल प्रिंटर है ये। आपका अप्रॉक्सीमेटली ट्वेंटी टू थाउजेंड रुपीज़ के आसपास मिलेगा। ये ब्रदर के कंपैरिजन में डबल हो गया है क्योंकि इसके अंदर आपको सारी लीगल डॉक्यूमेंट्स के लिए भी प्रिंटिंग की फैसिलिटीज़ मिलती हैं। आप तीस पेज ऊपर लगा देंगे, ये automatically back and front scan करके और उसका पूरा सेट बनाकर आपको दे देगा। ये सूटेबल है अगर आपके यहाँ डेली के दस से पंद्रह प्रिंट निकलते हैं तो उसके लिए बहुत अच्छा है। इसके अंदर सारी फैसिलिटीज़ मिलती हैं, कनेक्टिविटी आप वाईफाई से कर सकते हैं, इंटरनेट से कर सकते हैं, लैन केबल लगा सकते हैं, सारी चीज़ें वो कर सकते हैं आप। प्रिंटिंग स्पीड इसकी ट्वेंटी सेवन पेजेस पर मिनट के आसपास की रहती है। डुप्लेक्स प्रिंटिंग मिलती है, ऑटो डॉक्यूमेंट फीडर मिलता है जिसके अंदर ऑटोमेटिकली आपके डॉक्यूमेंट फीड हो जाएंगे। आप पूरी गड्डी उठा के रख दीजिए, वो ऑटोमेटिकली प्रिंट होते रहेंगे और प्रिंट होकर निकलते रहेंगे अगर आप चाहते हैं कॉपी करना उनको तो। एक साल की वारंटी मिलती है। इसकी भी कार्ट्रिज जो है वो बहुत एक्सपेंसिव नहीं है। अगर आप बल्क में कार्ट्रिज लेते हैं, मान लीजिए तीन चार कार्ट्रिज लेते हैं, तो वो छः सौ से सात सौ रुपये की एक्चुअल कार्ट्रिज आपको मिल जाएगी, रियल कार्ट्रिज मिल जाएगी, ओरिजिनल कार्ट्रिज इसकी अवेलेबल हो जाएगी आपको। तो ये हमारा सेकंड प्रिंटर है, multi functional printer है, laser printer है, बहुत फास्ट प्रिंटिंग स्पीड है, वही आपकी लगभग दो से तीन सेकंड के अंदर ये आपका प्रिंट कर देता है, भले ही कितना भी आपने सामान लिखा हुआ हो इस प्रिंटर पर, उस डॉक्यूमेंट पर। रेजोल्यूशन देखें तो six hundred by six hundred का ही रेजोल्यूशन है जो आपके ब्रदर में भी था, और बहुत आराम से सर्विस भी मिल जाती है इसकी, तो उसके हिसाब से भी आपको कंसिडर करने की कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सो यही मैं बताना चाहता था, ये दोनों best प्रिंटर्स हैं अभी india में जो चल रहे हैं। ये दोनों प्रिंटर्स मैंने ख़रीदे हैं, इस वजह से ही मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने पूरी रिसर्च करने के बाद करीब तीस से चालीस प्रिंटर देखने के बाद ये दोनों प्रिंटर्स खरीदे। ब्रदर का इसलिए क्योंकि वो आपका फिफ्टी परसेंट कॉस्ट पे है, लेकिन आपको स्कैन का फीचर नहीं मिलता, और स्कैन के फीचर के लिए आप अपने फ़ोन को यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको लीगल प्रिंटिंग और best प्रिंटर चाहिए अपने ऑफिस यूज़ के लिए, जहाँ पर आप दस से बारह प्रिंट डेली के निकालते हैं, तो कैनन का आप बिल्कुल कंसिडर करिए। ब्रदर का भी निकाल सकता है दस से बारह प्रिंट, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन स्टैकिंग फीचर नहीं है कि आप उसके अंदर स्टैक करके गड्डी रख दी, ऑटो प्रिंट होकर निकलते रहे या फोटोकॉपी मशीन की तरह होते रहे, वो उसमें फीचर नहीं है। लेकिन उसकी वजह से उसके दस हज़ार रुपये रेट भी कम है। तो ये बाईस हज़ार का मिलता है, वो लगभग बारह हज़ार का मिलेगा, लेकिन बहुत अच्छा है। तो इन तीन दो प्रिंटर्स, तीन प्रिंटर्स जो मैंने आपको बताया उनको कंसिडर करिए, बहुत ही प्रीमियम है। कोई भी डाउट्स हैं तो नीचे मेंशन करिए, जिससे कि मैं आपको हेल्प कर सकूँ और वो डाउट्स आपके क्लियर कर सकूँ। इसके साथ साथ मैं आगे वीडियो बनाऊँगा जिसमें मैं आपको अपने ब्रदर के प्रिंटर को भी दिखाऊंगा कि मैं उसको कैसे यूज़ करता हूँ, कैसे मोबाइल से उसकी प्रिंटिंग करता हूँ, etcetera etcetera. Thank you so much for watching, bye bye.